Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए एक जनरलाइज्ड रीडिंग लेकर आई हूँ। अगर आपके रिलेशनशिप में कोई थर्ड पार्टी एग्जिस्ट कर रही है और आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि ये थर्ड पार्टी और आपके पार्टनर के बीच के हालातों को लेकर, तो आज की रीडिंग आपके लिए है। आज की रीडिंग का टॉपिक है कि आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में क्या चल रहा है। ओके, सो आज की जो ये रीडिंग है और अब से जो भी ऐसी रीडिंग होगी उसको हम थोड़ी सी डिफरेंट अप्रोच से करने वाले हैं। कई लोगों को ये क्लैरिटी ही नहीं मिल पाती है कि कोई थर्ड पार्टी है भी या नहीं है, और अगर है तो वो किस तरह की थर्ड पार्टी है। ठीक है, तो यहाँ पर आज से हम हर एक चीज़ को डिटेल में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को बहुत ध्यान से और पूरा सुनिएगा। ठीक है, थोड़ी अप्रोच अब डिफरेंट होने वाली है। ओके, आज की जो ये रीडिंग है ये एक जनरलाइज्ड रीडिंग है, आप सबके साथ कहीं ना कहीं रेजोनेट ज़रूर होगी। सो आज की जो ये रीडिंग है, आप मेल हैं, फीमेल हैं, मैरिड है, अनमैरिड है, डिवोर्स्ड है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में है, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में है, या फिर किसी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन में है, आज की रीडिंग डेफिनेटली आपके साथ रेजोनेट होने वाली है। ओके, सो आज की रीडिंग में मैं किसी भी ज़ोडिएक साइन का नाम नहीं लूंगी। ठीक है, तो क्योंकि ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए, आजकल बहुत ज़्यादा कमेंट आते हैं मैम कौन से ज़ोडिएक साइंस के लिए है, सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है। ठीक है, तो आप प्लीज़ इंट्रोडक्शन पार्ट को बड़े ध्यान से सुनिए। तो सबसे पहले हम ये चीज़ जानेंगे कि ये जो थर्ड पार्टी है आपके रिश्ते में, ये कौन है, ठीक है, किस तरह की ये थर्ड पार्टी है। तो यहाँ पर मैं दो कार्ड्स निकालूंगी, this is card number 1 and this is card number 2। आप कोई भी एक कार्ड इंट्यूटिवली चूज कर लीजिए एंड अकॉर्डिंगली आपको समझ आ जाएगा कि आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में क्या चल रहा है। ये कार्ड नंबर 1 है, ये कार्ड नंबर 2 है। तो जिन्होंने कार्ड नंबर 1 चूज किया यहाँ पर जस्टिस का कार्ड है, एंड जिन्होंने कार्ड नंबर 2 चूज किया है यहाँ पर 5 ऑफ कॉइन्स का कार्ड है। पहली बात तो जिनको ऐसा लग रहा है कि थर्ड पार्टी कोई पर्सन नहीं है, तो आप पहले अपनी परसेप्शन को चेंज कीजिए। जिन्होंने कार्ड नंबर 1 चूज किया है, यहाँ पर आपके रिश्ते में कोई थर्ड पार्टी ऐसी एग्जिस्ट कर रही है जो पास्ट लाइफ से कहीं ना कहीं आप दोनों के साथ जुड़ी हुई है। ठीक है, ये कुछ कर्मा बैलेंस करने आप दोनों की जिंदगी में आई है ये थर्ड पार्टी, और इस थर्ड पार्टी का जो कार्मिक साइकिल है वो बहुत लंबे टाइम से चल रहा है और आप में से बहुत सारे लोग इंतजार कर रहे हैं कि ये जो कार्मिक साइकिल है ये अपने आप न्यूट्रलाइज हो जाएगा, लेकिन आपको ये चीज़ नहीं पता है कि ये जो कार्मिक साइकिल है ये एक साइकिल एंड होता है तो ये थर्ड पार्टी नए कर्मा क्रिएट करने शुरू कर देती है। आप इस ट्रबल में बहुत लंबे टाइम से फंसे हुए हैं, जिनके केस में ये कार्मिक साइकिल अभी अभी शुरू हुआ है, आप ये मानकर चलिए ये कार्मिक साइकिल बहुत लंबा है, ठीक है। तो यहाँ पर बैलेंस की जरूरत है। तो यहाँ पर ये थर्ड पार्टी आपके पास्ट लाइफ कनेक्शन के साथ जुड़ी हुई है और इस थर्ड पार्टी के साथ आपका और आपके पार्टनर दोनों का पास्ट लाइफ कनेक्शन है। अगर आपको ऐसा लगता है कि हम क्यों हमारे पार्टनर की वजह से भुगतें, तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो दर्द, ये जो तकलीफ आपको इस थर्ड पार्टी की वजह से हो रही है वो इस वजह से क्योंकि आपका भी कोई ना कोई पास्ट लाइफ कर्मा इस थर्ड पार्टी के साथ अटका हुआ है। ओके, जिन्होंने कार्ड नंबर 2 चूज किया, देखिए ये जो थर्ड पार्टी है ना, इसको आपके पार्टनर के साथ इसी बर्थ में मिलने का मौका मिला और ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर के पीछे पड़ गई थी, ठीक है। ये थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर को अपनी बातों में बहलाने फुसलाने की बहुत ज़्यादा कोशिश की है और अगर आज इस थर्ड पार्टी ने आप दोनों के बीच में जगह बना ली है तो वो डेफिनेटली अपने मोटिव्स को पूरा करने के लिए। इस थर्ड पार्टी की कोई भी इमोशनल अटैचमेंट आपके पार्टनर के साथ नहीं जुड़ी हुई है और ये कोई पास्ट लाइफ का कर्मा नहीं है, ठीक है। ये जो थर्ड पार्टी है ये लालच की वजह से आपके पार्टनर के साथ जुड़ी हुई है। वो चाहे फिजिकल इंटीमेसी हो सकती है, वो चाहे आप दोनों के बीच में आने का ईगो हो सकता है, या फिर आपको नीचा दिखाना हो सकता है। ये थर्ड पार्टी आप दोनों के बीच में इस तरह से एग्जिस्ट कर रही है और ये भी कोई पर्सन है, ठीक है, घर का पर्सन, बाहर का पर्सन, कोई भी हो सकता है दोनों केसेस में। ओके, सो यहाँ पर जो लोग सोच रहे हैं कि करियर थर्ड पार्टी है या करियर की वजह से आपके पार्टनर परेशान है, जाग जाइए, आप नींद में हैं। सो यहाँ पर कार्ड नंबर 1, कार्ड नंबर 2 के बारे में मैंने इलेबोरेटली आपको बता दिया है। तो अब हम एनर्जीज पिक करते जाएंगे और डिस्कस करते जाएंगे। देखिए पार्ट कोई भी स्किप मत कीजिएगा क्योंकि दोनों की डिस्कशन साइमल्टेनियसली होगी। ओके, तो आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में क्या चल रहा है, आइए जान लेते हैं। आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में क्या चल रहा है। तो जिन्होंने कार्ड नंबर 1 चूज किया है, यहाँ पर the magician का कार्ड है। The next card is 10 of swords का कार्ड है। The next card is 10 of pentacles का कार्ड है। The next card is 6 of cups का कार्ड है। ओके, जिन्होंने कार्ड नंबर 2 चूज किया है, आइए जान लेते हैं आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में क्या चल रहा है। आइए जानते हैं आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में क्या चल रहा है। तो यहाँ पर 10 ऑफ कप्स का कार्ड है। The next card is queen of swords का कार्ड है।
The next is nine of pentacles का कार्ड है। The next card is three of pentacles का कार्ड है। ओके, तो जिन्होंने कार्ड नंबर 1 चूज किया, देखिए आपके केस में क्या है, ये जो थर्ड पार्टी है ना, ये बहुत प्रैक्टिकल किस्म की थर्ड पार्टी है और इसके मूव्स जितने भी होते हैं वो प्रैक्टिकल तरीके के ही मूव्स होते हैं। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर कुछ इमोशनल कोई कनेक्ट है या फिर इमोशनली ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर से किसी भी तरीके से कनेक्ट करने की कोशिश करती है और ये थर्ड पार्टी कोई ड्रामा भी नहीं करती है। जिन्होंने कार्ड नंबर 2 चूज किया है, आपके केस में थोड़ी सी स्टोरी डिफरेंट है। ये थर्ड पार्टी है कुछ है और दिखाती कुछ और है। तो अभी फिलहाल में ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर के साथ इमोशनल कनेक्ट रखने का ड्रामा कर रही है, ठीक है। अंदर से इस थर्ड पार्टी के मंसूबे कुछ और हैं, लेकिन ये शो ये करती है कि आपके पार्टनर के साथ बहुत ज़्यादा इमोशनली कनेक्टेड है और इस थर्ड पार्टी के अलावा आपके पार्टनर का कोई अच्छा वेल विशर हो ही नहीं सकता है, ठीक है। जिनके केस में कार्मिक थर्ड पार्टी है, इस थर्ड पार्टी को ना अपने जो एक्शंस हैं उस पर बहुत ज़्यादा भरोसा है, ठीक है। आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी सिचुएशन से बाहर निकलना चाहते हैं और इस थर्ड पार्टी को ये डर है कि आपके पार्टनर जिस तरह से छटपटा रहे हैं, जिस तरह से इस थर्ड पार्टी से बीच बीच में बातें छुपाते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी की एनर्जी से बाहर चले जाए, ठीक है। तो ये जो थर्ड पार्टी है ये कंटिन्यूअसली आपके पार्टनर की एनर्जीज पर काम करती है, ठीक है। इसको ये लेना देना नहीं है कि आपके पार्टनर कब हायर एनर्जीज में जाते हैं, कब लोअर एनर्जीज में जाते हैं, इसका एक अपना पैटर्न है। तो अभी के टाइम पर आप ये मानकर चलिए कि आपके पार्टनर इस कार्मिक सिचुएशन को एंड करना चाहते हैं, लेकिन ये थर्ड पार्टी अपने कर्मास की वजह से ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को ये कार्मिक साइकिल एंड नहीं करने दे रही है। ये थर्ड पार्टी जिस कारण से आपके पार्टनर के साथ जुड़ी थी वो कारण ऑलमोस्ट पूरा होता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन इस थर्ड पार्टी को अब इस चीज में मजा आने लगा है। इस थर्ड पार्टी की ईगो हर्ट होगी अगर आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी की एनर्जी से बाहर चले जाएं। आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के साथ बिल्कुल भी कंपैटिबल नहीं है। आपको ये चीज जरूर नजर आती होगी कि आपके पार्टनर की कंपैटिबिलिटी इस थर्ड पार्टी के साथ बहुत ज्यादा है। ये थर्ड पार्टी इतनी शातिर है कि उसको पता है कि आपके पार्टनर और आपके बीच में एनर्जी गैप किस तरह से डेवलप करना है। इस वजह से आप ना बहुत ही ज्यादा इल्यूजन की एनर्जीज में फंस जाते हैं। आपको ऐसा लगता है कि ये जो थर्ड पार्टी है ये ना आपके पार्टनर को आपसे बहुत दूर लेकर जा चुकी है, ये एक इल्यूजन है, वो दूर नहीं लेकर गई है। अगर दूर लेकर जा चुकी होती तो ना तो इस थर्ड पार्टी को किसी तरीके के एप्रीहेंशंस होते और ना ही आपके पार्टनर इस तरह से छटपटा रहे होते। तो आपके पार्टनर और इस थर्ड पार्टी के बीच में कुछ भी इमोशनली कनेक्शन नहीं है। हाँ, पास्ट लाइफ का कनेक्शन जरूर है, ठीक है, वो कार्मिक सिचुएशन है, मैंने आपको पहले ही बोल दिया। तो ये थर्ड पार्टी ना एक टॉक्सिक सी सोल है। इस थर्ड पार्टी को आपके पार्टनर को हर्ट करके मजा आता है, ठीक है। इस थर्ड पार्टी को आपको छटपटाता देखते हुए मजा आता है। ये पास्ट लाइफ का कोई ऐसा कर्मा है जो आप दोनों के सामने आकर कहीं ना कहीं खड़ा हो गया, ठीक है। और ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर के साथ ना कहीं ना कहीं फाइनेंशियली इन्वॉल्व हो रही है। या तो आपके पार्टनर ने कोई प्रॉपर्टी इस थर्ड पार्टी के नाम करती है, या ये थर्ड पार्टी फोर्स कर रही है आपके पार्टनर को कि आपके पार्टनर फाइनेंशियली कुछ चीजें इस थर्ड पार्टी के नाम कर दें, या आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी को प्रैक्टिकल कमिटमेंट दें जो कमिटमेंट सबके सामने होगी, ठीक है। इस तरह से ये थर्ड पार्टी कुछ चेंजेस आपके पार्टनर की ओर से इस रिश्ते के प्रति चाह रही है और आपके पार्टनर उन चेंजेस को रेजिस्ट कर रहे हैं, ठीक है। आपके पार्टनर तो मुझे मतलब एकदम से जब मैं रीडिंग कर रही हूँ तो इस तरह से नजर आ रहे हैं जैसे एक पिंजरा होता है ना, और पिंजरे के अंदर एक पंछी को कैद कर दिया होता है, बस उस तरह की सिचुएशन है यहाँ पर। और ये जो पिंजरा था ना, ये आपके पार्टनर को पहले नजर ही नहीं आया। उड़ान भरते भरते कब आपके पार्टनर इस पिंजरे में आकर कैद हो गए उन्हें बिल्कुल समझ नहीं आया। तो ये चीजें आपके पार्टनर और इस थर्ड पार्टी के बीच में चल रही हैं, ठीक है। और अभी हम इसे और भी ज्यादा डिस्कस करेंगे, पहले हम कार्ड नंबर 2 वालों के बारे में भी बात कर लेते हैं। देखिए, ये जो थर्ड पार्टी है ना, इसको अपने एक्शंस पहले से नहीं पता होते हैं। ये जो थर्ड पार्टी है ये आपके पार्टनर के एक्शन पर रिएक्शन देती है। मतलब ये थर्ड पार्टी डोमिनेटिंग बहुत ज्यादा है, लेकिन अगर आप अपने पार्टनर से इस थर्ड पार्टी के बारे में बात करना शुरू करेंगे ना, तो आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के बारे में आपके मुंह से या किसी के भी मुंह से कुछ नहीं सुनना चाहते हैं। उसका रीजन ये है कि ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर के साथ एक दावा करती है कि वो इमोशनली कनेक्टेड है। आपके पार्टनर को ये शो करती है कि आपके पार्टनर को इस थर्ड पार्टी से ज्यादा कोई भी बेहतर तरीके से नहीं समझ सकता है, ठीक है। ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर की सबसे बड़ी फ्रेंड है। ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर के इमोशंस को समझती है। ये थर्ड पार्टी कभी भी आपके अगेंस्ट अपने मुंह से कोई बात नहीं करती है, इस बात को लेकर चलिए। तो इस थर्ड पार्टी का प्रैक्टिकल तरीका बेसिकली डार्क एनर्जी का, स्पेल वर्क का ज्यादा रहता है, ठीक है। होता इस थर्ड पार्टी का भी वही तरीका है, लेकिन वो तरीका जो है ना वो कंटिन्यूअसली चलता है। मतलब ये जो थर्ड पार्टी है जिनका कार्ड नंबर 1 है, उस केस में जो ये थर्ड पार्टी है ना, ये अलग अलग इंटरवल्स पर ना कंटिन्यूअसली काम करती रहती है और इस केस में ये एक्शन तब लेती है ये थर्ड पार्टी, डार्क एनर्जी का इम्पैक्ट या स्पेल वर्क जो भी करना है ये तब लेती है जब आपके पार्टनर ना कुछ इस रिलेशनशिप के लिए प्रोडक्टिव करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, आपके पार्टनर की बातों से इस थर्ड पार्टी को पता लग जाता है कि आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप के लिए कोई एक्शन लेना चाहते हैं। उस टाइम पर इस थर्ड पार्टी को बहुत ही ज़्यादा इनसिक्योरिटी फील होती है। इस थर्ड पार्टी को ऐसा लगता है कि इस थर्ड पार्टी का जो कंफर्ट जोन है वो कहीं ना कहीं ब्रेक हो जाएगा और ये थर्ड पार्टी ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं चाहती है। ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को उस टाइम पर गाइडेंस देने लगती है और आपके पार्टनर ना चाहते हुए भी इस थर्ड पार्टी की गाइडेंस को सुनते हैं, क्योंकि आपके पार्टनर के सामने इतना इमोशनल ड्रामा खेला जाता है ना कि आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के द्वारा दिखाया गया रास्ता जो होता है उसको चूज करने के लिए मजबूर हो जाते हैं। इसलिए आपको ये नजर आ रहा होगा कि आपके पार्टनर कोई भी एक्शन नहीं ले पा रहे हैं। ये जो थर्ड पार्टी है जिन्होंने कार्ड नंबर 1 चूज किया, ये थर्ड पार्टी डार्क एनर्जी या स्पेल वर्क खुद करना जानती है, ठीक है, या फिर कोई बहुत क्लोजली रिलेटेड पर्सन इसके साथ एसोसिएटेड है। ये जो थर्ड पार्टी है ये बाहर से किसी के साथ कनेक्टेड है, जो कोई प्रोफेशनल हो सकता है, जो आपके इस रिलेशनशिप को खराब कर रहा है। तो यहाँ पर आपके पार्टनर की स्थिति क्या है? यहाँ पर आपके पार्टनर एक गलत पर्सन पर यकीन कर रहे हैं और जिन्होंने कार्ड नंबर 1 चूज किया है उनके केस में आपके पार्टनर को ये एहसास हो गया है कि आपके पार्टनर एक गलत इंसान के साथ जुड़ गए हैं। ठीक है, आपके पार्टनर जो हैं वो आपको बहुत ज्यादा याद करते हैं। फॉर कार्ड नंबर 1 पीपल, आपके पार्टनर हमेशा कहीं ना कहीं आपके साथ जुड़े रहते हैं। आपके पार्टनर आपको हार्ट चक्रा पर वाइब्रेशन सेंड करते हैं। आपके जो पार्टनर हैं वो आपके साथ एक ना रूह वाला जो रिश्ता होता है, सोल कनेक्शन जो होता है, वो फॉर्म कर रहे हैं आजकल। ठीक है, और आपके पार्टनर को अंदर से इस थर्ड पार्टी के लिए टॉक्सिसिटी फील होती है। तो ये दो अलग अलग केसेस हैं। हमेशा आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि मैम ये चीज़ हमारे लिए भी एप्लीकेबल है, हमारे लिए भी एप्लीकेबल है। तो मैंने थोड़ा सा तरीका चेंज कर दिया है ताकि आप थोड़ा सा डिस्टिंग्विश कर पाए। ठीक है, अब दोनों में से सबसे ज्यादा टॉक्सिक सिचुएशन कहाँ क्रिएट हो सकती है? देखिए, दोनों ही सिचुएशंस काफी टॉक्सिक हो सकती हैं, लेकिन ये जो पास्ट लाइफ कर्मा वाली सिचुएशन है ना, ये ज्यादा टॉक्सिक होती है, क्योंकि यहाँ पर आपके पार्टनर फील आपके लिए कर रहे हैं, यहाँ पर आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के साथ बिल्कुल भी कंपैटिबिलिटी महसूस नहीं कर रहे हैं और यहाँ पर ये थर्ड पार्टी अपनी चीजों को मनवाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है। मतलब आपके पार्टनर को इवन हेल्थ में कोई नुकसान होना शुरू हो जाए, तो इस थर्ड पार्टी को कोई फर्क नहीं पड़ता है। आज के टाइम पर यहाँ पर डोमिनेंस जो है वो इस थर्ड पार्टी का बहुत ज़्यादा बना हुआ है, लेकिन जिन्होंने कार्ड नंबर 2 चूज किया, यहाँ पर डोमिनेंस बनाने की कोशिश की जा रही है और वो इस तरह से कि आपके पार्टनर को पता भी ना लगे। ठीक है, तो ये चीजें चल रही हैं आपके पार्टनर और इस थर्ड पार्टी के बीच में। ओके, सो आइए अब हम एक और डेक से जानेंगे कि आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में क्या चल रहा है। फॉर कार्ड नंबर 1 पीपल पहले जान लेते हैं कि आपके पार्टनर और इस थर्ड पार्टी के बीच में क्या चल रहा है। फॉर कार्ड नंबर 1 पीपल आइए जानते हैं कि आपके पार्टनर और इस थर्ड पार्टी के बीच में क्या चल रहा है। यहाँ पर वर्कहोलिक का कार्ड है। The next card is mysticism का कार्ड है। The next card over here is impasse का कार्ड है। The next card over here is perfection का कार्ड है। ओके, जिन्होंने कार्ड नंबर 2 चूज किया है, आइए जान लेते हैं आपके केस में कि थर्ड पार्टी और आपके पार्टनर के बीच में क्या चल रहा है। आइए जानते हैं। एनलाइटनमेंट का कार्ड है। The next is impatience का कार्ड है। The next card is grief का कार्ड है। The next card is confusion का कार्ड है। ओके, सो जिन्होंने कार्ड नंबर 1 चूज किया, देखिए आपको दूर से देखने पर आपके पार्टनर ना बहुत ही ज़्यादा अपने काम को प्रायोरिटी देते हुए नजर आ रहे होंगे। आप में से बहुत सारे लोग अपने पार्टनर को मटीरियलिस्टिक कह रहे होंगे, क्योंकि आपके पार्टनर ज़्यादा से ज़्यादा टाइम अपने काम में स्पेंड करने की कोशिश इस वजह से करते हैं ताकि उन्हें थोड़ी सी स्पेस मिल सके, उन्हें थोड़ा सा टाइम मिल सके अपने लिए, अपनी लाइफ के लिए, क्योंकि उनसे ये टॉक्सिक एनवायरनमेंट बर्दाश्त नहीं हो रहा है। आपके पार्टनर भी इस रिलेशनशिप में क्या हो रहा है उसे समझने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये ऐसी मिस्ट्री है जो आपके पार्टनर से सॉल्व नहीं हो पा रही है। देखिए, जो आपके पार्टनर है ना, उनके लिए हर दरवाजा धीरे धीरे बंद किया जा रहा है। आप अपने पार्टनर पर एलिगेशंस लगाते हैं कि वो इस रिलेशनशिप के लिए कोई स्टेप नहीं उठाना चाहते हैं, वो इस रिलेशनशिप के लिए कोई काम नहीं करना चाहते हैं। उसके पीछे का कारण भी जानने की कोशिश कीजिए। जैसे आपको यकीन नहीं है ना कि कोई डार्क एनर्जी होती है, कोई स्पेल वर्क होता है, कोई पास्ट लाइफ कनेक्शन होता है, वैसे आपके पार्टनर को भी ये चीजें नहीं पता है, तो वो उनके लिए भी उतना ही ज्यादा शॉकिंग सिचुएशन है जितनी आपके लिए है। आपके पार्टनर को ये चीज महसूस हो रही है कि उनकी ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है, लेकिन ये ट्रांसफॉर्मेशन क्यों हो रही है ये आपके पार्टनर को समझ नहीं आ रहा है। आपके पार्टनर को ऐसा लग रहा है कि ये उनका कर्मा है जो उन तक वापस आया है। ठीक है, आपके पार्टनर ने जिस तरह के बीज बोए हैं उसका फल उन्हें मिल रहा है। ये बात सही भी है, ये बीज जो है ये पास्ट लाइफ के बोए हुए हैं, आपके भी और आपके पार्टनर के भी, ठीक है। तो वो एनर्जीज आप दोनों को सहन करनी होंगी। इस कार्मिक सिचुएशन से सिर्फ आपके पार्टनर को बाहर नहीं निकलना है, बल्कि आपको भी बाहर निकलना है, तभी आप अपना ये रिलेशनशिप एंजॉय कर पाएंगे। आप दोनों का रिलेशनशिप एक परफेक्ट रिलेशनशिप है, इसीलिए तो इस रिलेशनशिप में आप इतने ज्यादा हर्डल्स एक्सपीरियंस कर रहे हैं। जो परफेक्शन की चीज मिलती है ना जीवन में, वो इतनी आसानी से नहीं मिलती है, ठीक है। इस टाइम पर ये थर्ड पार्टी ये फील कर रही है कि ये डोमिनेट कर रही है, तो आपके पार्टनर के लिए ये थर्ड पार्टी परफेक्ट है और आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के लिए परफेक्ट है, क्योंकि इस थर्ड पार्टी के हर इरादों को पूरा करने का रास्ता इस थर्ड पार्टी को बार बार मिलता चला जा रहा है, ठीक है। तो आपके जो पार्टनर हैं वो शायद बाहर से तो आपको ये दिखा रहे होंगे कि उनकी लाइफ के अंदर हर एक चीज़ें बहुत अच्छी चल रही हैं, लेकिन आपके पार्टनर की वो परफेक्शन सिर्फ बाहर से देखने के लिए है, अंदर से आपके पार्टनर टूट रहे हैं, बिखर रहे हैं। इस थर्ड पार्टी के साथ आपके पार्टनर बिल्कुल भी कंपैटिबिलिटी किसी भी लेवल पर महसूस नहीं करते हैं। और ये जो थर्ड पार्टी है ये ना, जैसे कह सकते हैं कि किसी के इमोशंस की बिल्कुल कदर नहीं करता ना कोई इंसान, या किसी को फील ही नहीं होता है कि दूसरे को भी पेन होती है, ये उस तरह की थर्ड पार्टी है, ठीक है। अब हम कार्ड नंबर 2 की बात कर लेते हैं। देखिए ये जो थर्ड पार्टी है ना, ये बहुत ही जागरूक थर्ड पार्टी है, ठीक है। आपके एक्शन लेने से पहले या आपके पार्टनर के एक्शन लेने से पहले इस थर्ड पार्टी को पता लग जाता है। और ये थर्ड पार्टी इस टाइम पर एक, आप कह सकते हैं, डबल फेसर बनी हुई है। आपके पार्टनर के सामने इस थर्ड पार्टी का असली चेहरा ना आ जाए, इस चीज का प्रयास ये थर्ड पार्टी कंटिन्यूअसली कर रही है, ठीक है। इस थर्ड पार्टी को ये चीज बिल्कुल नहीं चाहिए कि आपके पार्टनर 1% भी ये चीज समझ पाए कि आपके पार्टनर और इस थर्ड पार्टी के बीच में जो भी सिचुएशंस अभी तक क्रिएट हुई हैं वो नेचुरली नहीं हुई हैं, वो इस थर्ड पार्टी द्वारा की गई है, ठीक है। तो आपके पार्टनर एनलाइटनमेंट की एनर्जीज में ना आए, इस चीज का पूरा ध्यान ये थर्ड पार्टी रख रही है। ये जो थर्ड पार्टी है ये किसी भी लेवल पर ये नहीं चाहती है कि आपके पार्टनर के सामने इस थर्ड पार्टी का असली चेहरा आए, ठीक है। तो ये थर्ड पार्टी ना हमेशा इम्पेशेंट रहती है और इवन आपके पार्टनर की एनर्जीज इस तरह की है। आपके पार्टनर इम्पेशेंट होकर अपना जो भी एक्शन प्लान कर रहे होते हैं वो इस थर्ड पार्टी के सामने खुलकर कह देते हैं, और अभी भी यही चीज चल रही है। आपके पार्टनर इम्पेशेंट होकर अपनी लाइफ से परेशान होकर जो कुछ भी प्लान कर रहे हैं वो इस थर्ड पार्टी के सामने कह बैठते हैं और उससे आप दोनों के इस रिलेशनशिप में प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, क्योंकि आपके पार्टनर को भ्रमित कर दिया जाता है। आपके जो पार्टनर है इस टाइम पर बहुत ज्यादा पेन में है, बहुत ज़्यादा तकलीफ में हैं। वो इस थर्ड पार्टी के साथ बिल्कुल भी अपनी लाइफ को एंजॉय नहीं कर रहे हैं। वो ये महसूस कर रहे हैं कि उनकी ग्रोथ रुक गई है, उनकी लाइफ के अंदर अबंडेंस नहीं है, उनकी लाइफ के अंदर प्रॉस्पेरिटी नहीं है। वो इस थर्ड पार्टी को ना तो छोड़ना चाहते हैं, क्योंकि आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि उन्होंने पहले आपके साथ गलत किया, अब वो इस थर्ड पार्टी के साथ गलत कर देंगे। वो इमोशनली इस थर्ड पार्टी के साथ कनेक्ट नहीं हो रहे हैं, बस वो अपने कर्मों से डर रहे हैं। आपको ऐसा लग रहा होगा कि आपके लिए जो भी आपके पार्टनर ने डिसीजन बनाया वो तो बहुत झटपट से बनाया, अब आपके पार्टनर ऐसा क्यों कर रहे हैं? उसका रीजन ये है कि आपके पार्टनर को ये थर्ड पार्टी जो है वो ग्रीफ की एनर्जीज में लेकर जा रही है, सेल्फ डाउट की एनर्जीज में लेकर जा रही है। तो ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर के साथ ना एक गेम प्ले कर रही है, ठीक है, जिससे कि आपके पार्टनर बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजन की एनर्जीज में है और आप यहाँ उम्मीद लगाए बैठे हैं कि आपके पार्टनर आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए एक्शन लेंगे। कैसे एक्शन लेंगे? मैनिपुलेशन कंटिन्यूअसली चल रही है, एनर्जीज कंटिन्यूअसली चेंज हो रही हैं। तो यहाँ पर जब हम कलेक्टिवली रीडिंग करते हैं ना, तो इस वजह से बार बार ये चीज़ निकल कर आती है कि ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर की एनर्जीज चेंज कर रही है, क्योंकि दोनों टाइप की थर्ड पार्टीज में एक सिमिलैरिटी है कि ये थर्ड पार्टीज जो हैं वो आपके पार्टनर को अपनी एनर्जीज में नहीं आने देती हैं। हर किसी का मोटिव अलग अलग हो सकता है, लेकिन जो मोड ऑफ एक्शन है वो कहीं ना कहीं सेम है। इस केस में दोनों तरह का मोड ऑफ एक्शन है, ब्लैक मैजिक का असर है, स्पेल वर्क है, ठीक है, और मैनिपुलेशन जो है वो ऐसे नहीं है कि आपके अगेंस्ट बोला जाता है, आपके पार्टनर को सेल्फ डाउट की एनर्जीज में लेकर जाया जाता है। और यहाँ पर आपके पार्टनर को ब्लेम ना करते हुए ये जो थर्ड पार्टी है ये बहुत प्रैक्टिकल तरीके से चलती है। इस थर्ड पार्टी को अपने से मतलब है, ठीक है। ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को सोचने का ही मौका नहीं देती है। ये थर्ड पार्टी हमेशा किसी ना किसी तरीके का प्रेशर आपके पार्टनर के ऊपर डेवलप करके रखती है। आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी से किनारा करने की भी कोशिश करते हैं, लेकिन वो किनारा आपके पार्टनर नहीं कर पाते हैं। तो ये चल रहा है आपके पार्टनर और इस थर्ड पार्टी के बीच में। I hope आज जिस हिसाब से मैंने क्लैरिटी से रीडिंग की है, आपको बहुत सारी चीज़ों पर डेफिनेटली क्लैरिटी भी मिली होगी और आपको पता भी लग गया होगा कि आपके केस में किस तरह की थर्ड पार्टी एग्जिस्ट कर रही है। तो मुझे कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताइएगा कि आपके केस में कार्ड नंबर 1 है या कार्ड नंबर 2 है। और अगर आपको ऐसा लगता है कि इस थर्ड पार्टी से हमें बाहर निकलना है तो फॉर कार्ड नंबर 1 आपको अपने इस कार्मिक साइकिल को एंड करना होगा। तो आपके केस में हीलिंग ही एक ऑप्शन है और जब हम हीलिंग करते हैं उसमें कार्मिक कॉर्ड कटिंग भी करते हैं, ठीक है, और उसके अंदर हम जो आपके पार्टनर की ब्लॉकेजेस हैं वो तो रिमूव करते ही हैं, लेकिन कार्मिक कॉर्ड कटिंग भी होती है। इस केस में कार्मिक कॉर्ड कटिंग नहीं होती है कार्ड नंबर 2 के केस में। इसमें आपके पार्टनर की एनर्जीज को चेंज करने के लिए इस थर्ड पार्टी ने क्या किया है उसको देखते हुए अकॉर्डिंगली कोई हीलिंग का प्रोसेस, आपके केस में कोई रेमेडी भी हो सकती है, पर वो इंटेंसिटी ऑफ डार्क एनर्जी पर भी डिपेंड करता है। ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि आपका रिश्ता बेहतर बन पाए तो उसके लिए आपको अपने पार्टनर के लिए, अपने रिलेशनशिप के लिए एक रीडिंग लेनी चाहिए। अकॉर्डिंगली आप अपने पार्टनर के लिए या इस रिलेशनशिप के लिए कोई हीलिंग का प्रोसेस या कोई रेमेडी गो थ्रू कर सकते हैं। अगर आप मेरे साथ ये रीडिंग बुक करना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू आप ये रीडिंग बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। आप मुझे डायरेक्ट कॉल मत कीजिएगा, कॉल पिक कर पाना पॉसिबल नहीं हो पाता है। आप मुझे मैसेज कीजिए, ठीक है, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगी। और अगर आप जानना चाहते हैं कि हीलिंग रिजल्ट किस तरह से देती है तो आप मेरे कम्युनिटी टैब पर जाकर चेक कर सकते हैं। सो आइए अब हम इस डेक से देखते हैं कि आपके पार्टनर की तरफ से आपके लिए क्या मैसेजेस हैं। For card number 1 people, first message, second message, third message and fourth message. Okay, for card number 2 people, आपके लिए देख लेते हैं क्या मैसेजेस हैं। This is first message, second message, third message and this is fourth message. देखिए, जो ये मैसेजेस मैंने निकाले हैं, मैंने आईज क्लोज करके निकाले हैं, तो यहाँ पर जो कलर्स निकल कर आए हैं उससे भी ये डिपिक्ट हो रहा है। फॉर कार्ड नंबर 2 पीपल, यहाँ पर थ्रोट चक्रा ब्लॉक्ड है। और अगर हम बात करें कार्ड नंबर 1 पीपल, आप लोगों के केस के अंदर यहाँ पर सेक्रल चक्रा और सोलर प्लेक्सस चक्रा में ज़्यादा प्रॉब्लम है। ठीक है, तो मैसेज देख लेते हैं। तुम्हें गलत समझना मेरी लाइफ की सबसे बड़ी गलती रही है। प्यार किया तो दोनों ने था, पर निभाया सिर्फ तुमने। आपके पार्टनर को इस बात का एहसास हो रहा है कि उन्होंने आपको गलत समझकर अपनी लाइफ की सबसे बड़ी गलती की है। प्यार आप दोनों ने किया था पर निभाया सिर्फ आपने, ये आपके पार्टनर आपसे कहना चाहते हैं। For card number 1 people, I want to grow old with you, give me one chance. आपके पार्टनर आपसे ये कहना चाहते हैं कि वो आपके साथ अपनी सारी उम्र बिताना चाहते हैं, सिर्फ वो आपसे एक चांस चाह रहे हैं। रोमांटिक सॉन्ग्स मुझे सिर्फ तुम्हारी याद दिलाते हैं और मैं रोने लगता हूँ। जो रोमांटिक सॉन्ग्स हैं उससे आपके पार्टनर को सिर्फ और सिर्फ आपकी याद आती है जब भी वो कोई रोमांटिक सॉन्ग सुनते हैं और वो रोने लगते हैं। ये आपके पार्टनर आपसे कहना चाहते हैं। तुमसे दूर होने का डिसीजन मेरी लाइफ का सबसे गलत डिसीजन था। आपके पार्टनर को ये चीज़ फील हो रही है कि आपसे दूर होने का डिसीजन उनकी लाइफ का सबसे गलत डिसीजन था। ठीक है, तो ये तो था फॉर कार्ड नंबर 1। जिन्होंने कार्ड नंबर 2 चूज किया है, आपके पार्टनर आपसे ये कहना चाहते हैं कि तुम्हें किसी और के साथ देखकर बहुत बुरा लगता है। I feel jealous.
आपके पार्टनर आपको किसी और के साथ बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है तो आप बहुत बड़ी गलतफहमी में हैं। तो अपने सोशल मीडिया पर आप जो कुछ भी पोस्ट करते हैं बहुत सोच समझ कर पोस्ट कीजिए। मैं तुम्हारी एक झलक के लिए तरस गया हूँ, I miss you. आपके पार्टनर आपको एक बार देखना चाहते हैं, सामने बिठाकर आपको देखना चाहते हैं, वो आपको बहुत ज़्यादा मिस करते हैं। मैं जानता हूं कि तुम्हारा और मेरा रिश्ता पिछले जन्मों का है, पर तुम इस बात को अब समझ नहीं पा रहे हो। ये बात भी बिल्कुल सही है। इस थर्ड पार्टी के साथ आप दोनों का इस लाइफ का कोई कनेक्शन नहीं है, लेकिन आप दोनों का आपस में पास्ट लाइफ कनेक्शन हो सकता है। आपके पार्टनर को ये चीज़ फील हो रही है कि आप दोनों का पास्ट लाइफ कनेक्शन है और अब आप इस चीज़ को नहीं समझ रहे हैं। आपके पार्टनर आपसे ये कहना चाहते हैं कि मेरे एक्शन से अपने इस रिश्ते का फैसला मत करो, मैं बुरी तरह से फंसा हुआ हूँ। आपके पार्टनर आपसे ये कहना चाहते हैं कि जो भी एक्शंस वो ले रहे हैं वो आप दोनों के इस रिलेशनशिप का फेट डिसाइड ना करें, इस चीज़ का ध्यान आप रखिए, ठीक है। और ये कोई जेंडर बायस मैसेज नहीं है, ना कार्ड 1 के लिए ना कार्ड 2 के लिए। ये मैसेजेस अगर आपकी पार्टनर एक फीमेल है तो वो भी आपको यही कहना चाहती है। सो I hope आज की रीडिंग से आपको बहुत सारी चीज़ों को लेकर क्लैरिटी मिली होगी। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके। So do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। So thanks for watching, see you soon.